Hello everyone, easy physics by nk channel पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपको पता है कि ट्वेल्थ क्लास की फिजिक्स का चैप्टर नंबर पाँच का थ्योरेटिकल पोर्शन अपना पूर्ण हो चुका है और इससे पहले अपन इसके जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं और अति लघुत्तरात्मक प्रश्न हैं उनको अपन अलग अलग वीडियोज़ के अंदर पढ़ चुके हैं। और आपको पता है कि चैप्टर नंबर पाँच में से एक आंकिक प्रश्न बोर्ड परीक्षा में निश्चित रूप से पूछा जाता है, तो उसी की महत्ता को देखते हुए आज अपन इस चैप्टर के पीछे अपने राजस्थान बोर्ड की पाठ्य पुस्तक के जो आंकिक प्रश्न दे रखे हैं उनका सॉल्यूशन सीखेंगे। तो इसके अंदर सबसे पहला प्रश्न आप लोगों को दे रखा है, जैसा आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं कि एक बेलनाकार धातु यानी तांबे की छड़ है, उसकी लंबाई आपको दे रखी है। तो पहले मुझे जो जो भौतिक राशियां दे रखी हैं उनको मैं लिखूंगा। बोर्ड परीक्षा के अंदर आपको numerical किस तरीके से सॉल्व करने हैं वो चीज़ भी आप लोग यहाँ पे अच्छे तरीके से सीख लीजिए। तो जो जो भौतिक राशियां आपको दे रखी हैं उनको उनके संकेत के साथ प्रश्न को पढ़ने के साथ साथ आप लोगों को लिखनी है। तो इस प्रश्न के अंदर आपको दे रखा है कि इसकी जो लंबाई है वो आपको वन सेंटीमीटर दे रखी है, तो मैंने यहाँ पे एक सेंटीमीटर इसकी वैल्यू को लिख लिया है। साथ में मैं आपको एक बात और बता दूं कि जितनी भी भौतिक राशियां हैं सबके मात्रक को आप साथ में एसआई पद्धति के अंदर अंदर कन्वर्ट करते जाइए, बदलते जाइए। तो यहाँ पे यदि मैं इस सेंटीमीटर को मीटर में बदलूंगा तो 10 की पावर माइनस दो मीटर इसकी वैल्यू हो जाती है, क्योंकि आपको पता है कि सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हंड्रेड से डिवाइड किया जाता है। एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड से डिवाइड किया जाएगा और वो जो हंड्रेड है वो ऊपर जाएगा तो दस की पावर माइनस दो हो जाएगी। हालांकि मुझे पता है कि ये सारे फंडामेंटल आपके क्लियर हैं, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ, आप इनको रिवाइज भी कर लीजिए। बाद में सवाल कहता है कि उस बेलनाकार की तार की जो त्रिज्या है, रेडियस है, आर जो आपको दे रखा है, दैट इज आपको दे रखा है दो एम एम, एम एम का मतलब है मिलीमीटर, तो इसको भी आप लोगों को मीटर में बदल लेना है और मिलीमीटर को मीटर में बदलते समय 10 की पावर माइनस तीन से मल्टीप्लाई कर दिया जाता है। इसकी वैल्यू दो दे रखी है तो वो भी मुझे यहाँ पे लिख देनी चाहिए। इसके साथ ही इसकी त्रिज्या है वो मीटर में कन्वर्ट हो जाती है। आगे सवाल कह रहा है कि छड़ के सिरों पर विभवांतर 120 वोल्ट है, V की वैल्यू भी आपको यहाँ पे दे रखी है। चलिए 120 वोल्ट विभवांतर की वैल्यू भी मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। ओके, आगे सवाल कह रहा है कि करने पर छड़ में प्रवाहित होने वाली धारा का मान ज्ञात कीजिए। तो यहाँ पे विद्युत धारा का जो संकेत आई होता है उसके आगे मैं क्वेश्चन मार्क लगा देता हूँ, यानी इसकी वैल्यू मुझे फाइंड आउट करनी है, पता करनी है। साथ में प्रश्न कह रहा है कि तांबे की प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता का सिंबल क्या लिखा होता है? प्रतिरोधकता को अपन रो से लिखते हैं, याद है आप लोगों को। प्रतिरोधकता है वो एक पदार्थ की प्रॉपर्टी होती है, वो लंबाई और क्षेत्रफल पर डिपेंड नहीं करती है। इसकी वैल्यू एक पॉइंट सात दस की पावर माइनस आठ दे रखा है, वन पॉइंट सेवन टेन की पावर माइनस आठ। प्रतिरोधकता का मात्रक है वो भी कई तरीके के जनरल साइंस के कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाता है, हालांकि यहाँ पे अपने को लिखा हुआ लेकिन फिर भी अपने को याद रखना चाहिए।
ओम इंटू मीटर होता है। चलिए, तो ये बातें आप लोगों को इस क्वेश्चन के अंदर दे रखी हैं। सवाल को कभी भी सॉल्व करते समय सबसे पहले ये देखना है कि आपको कैलकुलेट क्या करना है और उसके लिए आवश्यक फॉर्मूला क्या लगाएंगे। तो इस प्रश्न में जब आप देखेंगे तो विभवांतर आपको दे रखा है, धारा आपको कैलकुलेट करनी है, तो बहुत सारे फॉर्मूले हैं आपके पास विद्युत धारा निकालने के लिए, लेकिन इस प्रश्न के अंदर कौन सा फॉर्मूला लगेगा? तो यहाँ पे आपको पता है कि सर यदि मैं ओम का नियम लगा दूं, V is equals to I R, तो मेरा ये फॉर्मूला, ये जो विद्युत धारा की वैल्यू है वो निकल जाएगी। लेकिन चालक तार का प्रतिरोध तो मुझे दे ही नहीं रखा, और आप जानते हैं कि चालक तार का जो प्रतिरोध होता है उसकी वैल्यू आप जानते हैं, उसका फॉर्मूला आप जानते हैं। तो यहाँ पे मुझे पता चल रहा है कि मुझे विद्युत धारा निकालनी है और विद्युत धारा निकालने के लिए एक और राशि चालक तार का प्रतिरोध चाहिए। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे ओम का नियम लिखता लिखता हूँ, लिख देता हूँ मैं यहाँ पे ओम नियम से। ओम का नियम अपन जब लगाएंगे तो ओम के नियम से तो ये फॉर्मूला होता है कि sir V is equals to I R value होती है, और यहाँ से I की वैल्यू यदि मैं लिखूंगा तो मेरे पास आ जाता है V अपॉन आर. अब आप कहेंगे कि सर V की वैल्यू तो है लेकिन R की वैल्यू नहीं है, तो उस R की वैल्यू को आप इसके नीचे कैलकुलेट ना करके साइड में आप कैलकुलेट कर लें जिसकी आपको सहायक राशि की जरूरत है। तो मैं यहाँ पे ये लाइन खींच देता हूँ। अब मैं R का फॉर्मूला लिख लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि चूंकि R is equals to लंबाई पे, त्रिज्या पे, प्रतिरोधकता में क्या फॉर्मूला होता है सर? फॉर्मूला होता है रो एल अपॉन एरिया। ठीक है, चालक तार है वो बेलनाकार दे रखा है तो उसका क्षेत्रफल भी आपको यहाँ पे दिया हुआ नहीं है, बट उसकी त्रिज्या आपको दे रखी है, तो उसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल की वैल्यू क्या हो जाएगी? अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का फॉर्मूला हो जाता है सर क्या बोलिए, rho L upon area. Area की वैल्यू हो जाएगी सर पाई आर स्क्वायर. तो आप चाहें तो इस आर का ये फॉर्मूला है वो यहाँ रिप्लेस कर दें, या फिर आप चाहें तो पहले इस आर की वैल्यू को यहाँ सोल्व कर लें, आफ्टर दैट इस फॉर्मूले में रख दें। सुविधाजनक ये रहेगा कि आप इसकी वैल्यू को यहीं रख दें। तो ये मेरे पास वैल्यू हो जाती है एक पॉइंट सात दस की पावर माइनस आठ तो रो की हो जाती है। उसके बाद में लंबाई है इसकी दस की पावर माइनस दो मीटर, वो वैल्यू यहाँ लिख देता हूँ, बट्टा में मैं इसकी वैल्यू लिखता हूँ। तो पाई की वैल्यू मैं लिख लेता हूँ तीन पॉइंट एक चार, ठीक है, पाई की वैल्यू तीन पॉइंट एक चार और त्रिज्या की वैल्यू है वो इसका स्क्वायर करना है। तो स्क्वायर यदि मैं करूंगा तो तीन की पावर माइनस दस की पावर माइनस तीन का स्क्वायर तो माइनस छः हो जाएगा और दो का स्क्वायर है वो चार हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो पहले अपन इसकी वैल्यू को यहाँ पे कैलकुलेट कर लेते हैं, आफ्टर दैट अपन वैल्यू को रिप्लेस कर देंगे। बताइए इसकी वैल्यू क्या आएगी।
तो जब मैंने इसका सॉल्यूशन किया, इस पूरी वैल्यू को जब मैंने सॉल्व किया तो मेरे पास इसकी जो वैल्यू आती है वो आती है मेरे पास 1.35। आप लोग इसको रफ में करके एक बार और वेरीफाई कर लेना कि मैंने जो कैलकुलेशन करी है वो सही है या गलत है। 1.35 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव, मात्रक लिखना अति आवश्यक है, प्रतिरोध निकाल रहे हैं तो इसका मात्रक है वो आपका ओम हो जाएगा। अब ये वैल्यू आप उठा करके यहाँ पे रख दीजिए, तो आई की वैल्यू लिखूं मैं, I is equals to V की वैल्यू होगी मेरे पास 120 अपॉन आर की वैल्यू होगी 1.35 इंटू टेन की पावर माइनस फाइव। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, एक बार कैलकुलेशन करके देखें। यहाँ पे ऊपर जो 120 है ये बहुत बड़ी वैल्यू है और नीचे 1.35 है, तो डायरेक्ट इसके अंदर अपन डिवाइड कर सकते हैं इजीली, सिंपल भाग लगा करके। 10 की पावर माइनस पाँच है, ये ऊपर चला जाएगा, तो इसमें जब अपन 1.35 का भाग लगा देंगे तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी एट, एट पॉइंट एट, उसके बाद में दो डिजिट तक निकालने सफिशिएंट है, 9, ये ऊपर जा करके प्लस पाँच हो जाएगा। मात्रक लिखना कभी ना भूलें, एम्पियर। तो ये आपके पास पहला प्रश्न है, बहुत इजी सा प्रश्न था, यहाँ पे सॉल्व हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दो आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है और उसका डायग्राम है वो भी मैंने यहाँ पे बना लिया है। प्रश्न संख्या दो आपसे कह रहा है कि बिंदु ए तथा बी, ये आपके पॉइंट ए है और ये आपका पॉइंट बी है, इन दोनों के बीच में इस पूरे सर्किट का तुल्य प्रतिरोध कैलकुलेट करना है। तो अब कुछ बच्चों ने मेरे को कमेंट किया था पिछली बार जब मैंने ये टॉपिक पढ़ाया था कि सर हमें कैसे पता चलेगा कि कौन-कौन से प्रतिरोध श्रेणी क्रम में है, कौन-कौन से समांतर क्रम में है। तो इसका कोई फॉर्मूला नहीं है, ये आप लोगों का कॉमन सेंस यहाँ पे यूज करना है। आप जितनी ज़्यादा प्रॉब्लम को सोल्व करेंगे उतना ही जल्दी आप लोग आइडिया लगा पाएंगे। तो इसके लिए बेसिक फंडामेंटल ये रहता है कि जिन दो सिरों के बीच में तुल्य प्रतिरोध निकालना हो, आप ये एज्यूम करके मान करके चलिए कि उन दोनों सिरों के ऊपर आप एक बैटरी जोड़ रहे हैं। क्लियर है? तो जैसे ही आप बैटरी जोड़ देते हैं, तो यहाँ पे मैं ए और बी पॉइंट की बात करता हूँ कि जैसे मैं यहाँ पे बैटरी जोड़ देता हूँ तो ये जो तीन ओम का प्रतिरोध है वो तो उन दोनों सिरों के बीच में आ जाएगा। अब जरूरी नहीं है कि आप प्रश्न को बी की तरफ से शुरू करें, आप अपने दाहिने हाथ की तरफ से शुरू करें, आप कहीं से भी इस क्वेश्चन को सोल्व कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा आपको ध्यान से पूरे क्वेश्चन को रीड करना है। जब मैं इस पूरे प्रश्न को रीड करता हूं तो मुझे सर एक बात ये समझ में आती है कि ये दोनों एक दूसरे के बाद में जुड़े हुए हैं, तो सर इन दोनों को श्रेणी में कर दें। भैया ऐसी गलती नहीं करनी है। क्यों नहीं करनी है? क्योंकि आपने ए और बी के बीच में तो बैटरी जोड़ रखी है, तो जब ये दोनों जो तीन ओम के प्रतिरोध हैं, इन दोनों के बीच वाला ये जो बी पॉइंट है ये तो डिस्टर्ब हो रहा है बैटरी के द्वारा, तो ये दोनों श्रेणी क्रम में संयोजित नहीं माने जाएंगे। मेरी बात क्लियर है? हालांकि अगर यहाँ पे बैटरी का पॉइंट नहीं होता, अगर ए पॉइंट यहाँ होता और बी पॉइंट यहाँ होता, तब आप बहुत इजीली कह देते कि ये दोनों है वो आपके श्रेणी क्रम में है। लेकिन जहाँ पे आप लोगों को बैटरी जोड़ रखी है, अब आपको परिभाषाएं अच्छे से याद रखनी है श्रेणी और समांतर क्रम की। श्रेणी क्रम में उनके बीच का कोई भी सिरा है वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। तो जब ए और बी के बीच में बैटरी जुड़ी हुई है, तो जब मैंने इस पूरे डायग्राम को बहुत अच्छे से पढ़ा तो मुझे एक बात ये पता चली कि सर ये जो दोनों तीन ओम के प्रतिरोध यहाँ पर हैं, इन दोनों को कोई डिस्टरबेंस नहीं है। ये दोनों जो तीन ओम के प्रतिरोध हैं ये बहुत आसानी से अपन लोग इसे श्रेणी संयोजन में मान सकते हैं। और श्रेणी संयोजन का तुल्य फॉर्मूला क्या होता है, R one plus R two. तो इन दोनों की वैल्यू समान है, तो तीन प्लस तीन करके अपन इसको छः ओम के प्रतिरोध के द्वारा इसे पुनर्स्थापित कर सकते हैं। इनकी जगह छः ओम का प्रतिरोध अपन यहाँ पे लिख सकते हैं। अब बात आती है कि सर एग्जाम के अंदर अपन इसको सॉल्व कैसे करें। तो भैया एग्जाम के अंदर एग्जामिनर यहाँ पे बहुत अच्छे से जानता है कि आप लोगों को इसके फॉर्मूले आते हैं। तो अब आपको ऐसा कुछ वो बच्चे कहते हैं कि सर इनको R one, R two, R three, R four ऐसे सबको अलग अलग नाम दे दें। हाँ ठीक है, वो भी मेथड ईजी है, पर उसकी बजाय अगर आप डायरेक्ट इनके डायग्राम बना करके चलेंगे तो मैं यहाँ पे कहता हूँ कि इसके ठीक बाद वाला जो डायग्राम है वो कुछ इस तरीके का आ जाएगा। यहाँ पे इसके बाद वाला डायग्राम बना देता हूँ मैं। तो उस डायग्राम के अंदर क्या करूँगा कि ये जो दोनों तीन तीन ओम के प्रतिरोध हैं उन दोनों को मैं यहाँ पे रिप्लेस कर देता हूँ। ये सबसे पहले मैं डायग्राम को पूरे को दोबारा बनाना होगा मुझे। तो ये मेरे पास ए और बी पॉइंट के बीच की बात करता हूँ। मैंने यहाँ पे पॉइंट ए लिखा है, यहाँ पे पॉइंट बी लिखा है। बाकी के सारे के सारे प्रतिरोध जो आप लोगों को नज़र आ रहे हैं वो आप पहले बिल्कुल वैसे के वैसे व्यवस्थित कर दीजिए ताकि कोई दिक्कत नहीं होगी। ये तीन ओम है, ये तीन ओम है, ये बीच वाला छः ओम का है। उसके बाद में इसको भी ड्रॉ कर दीजिए, तो ये भी आप लोगों के पास तीन ओम का प्रतिरोध है। इसके बाद में इसको ड्रॉ कर दीजिए, ये आप लोगों के पास कितने ओम का प्रतिरोध दे रखा है, यहाँ पे सिंपल छः ओम का दे रखा है। फिर ये वाले को भी ड्रॉ कर दीजिए क्योंकि अभी तक अपन यहाँ पे नहीं पहुँचे हैं, तो ये भी मैंने यहाँ पे लगा दिया। नीचे लिख देता हूँ इसकी वैल्यू को तीन ओम। ये बीच वाला प्रतिरोध है, ये भी यहाँ पे अपन लगा देते हैं। चलिए ये वैल्यू भी आ जाती है आपके पास छः ओम। एक बार चेक कर लीजिए छः ओम के कितने प्रतिरोध हैं, छः ओम के सर तीन ही प्रतिरोध हैं। अब अपन सिंपल इन दोनों की जगह रिप्लेस कर सकते हैं, तो इन दोनों की जगह मैं एक प्रतिरोध यहाँ पे इस तरीके से जोड़ लेता हूँ और ये जो मेरे पास प्रतिरोध होगा वो मेरे पास कितने ओम का हो जाएगा, छः ओम का हो जाएगा। तो जब आप लोगों ने ये डायग्राम बनाया, एग्जामिनर बहुत आसानी से समझ जाएगा कि आप लोगों ने किस तरीके से इसे सॉल्व किया है।
और आपको पूरे अंक मिलेंगे, कतई आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में नेक्स्ट स्टेप के ऊपर आगे वाले डायग्राम में चलेंगे अपन, बट आप लोग एरो मार्क जरूर लगा देना ताकि पता चले कि इसके बाद में कौन सा डायग्राम आ रहा है, सीक्वेंस क्या है। दोबारा अब आप इसको दोबारा देखिए, ये आपका पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है। इसके बाद में इन दोनों को अपन नहीं जोड़ सकते, ये वाला भी बीच में डिस्टर्ब हो रहा है, पूरे को ध्यान से देखेंगे। हाँ सर, ये दोनों जो छः ओम छः ओम के प्रतिरोध हैं, इन दोनों के ये वाले सिरे एक जगह जुड़े हुए हैं और ये वाले जो सिरे हैं वो भी एक जगह जुड़े हुए हैं, तो क्यों ना इन दोनों को अपन समांतर क्रम में सोल्व कर लें। बिल्कुल आप इनको समांतर क्रम में सोल्व करेंगे। कितने प्रतिरोध हैं? दो हैं। कितनी वैल्यू के हैं? समान वैल्यू छः ओम के हैं। तो डायरेक्ट आपने एक फॉर्मूला पढ़ा है आर अपॉन एन का, तुल्य प्रतिरोध का, आर अपॉन एन का। तो छः बटे दो जब आप करेंगे तो ये कितने ओम का प्रतिरोध हो जाएगा? इन दोनों की जगह तीन ओम का प्रतिरोध आप रिप्लेस कर सकते हैं। तो अगेन आप लोगों को दोबारा डायग्राम बनाना होगा। देखिए डायग्राम बना करके सोल्व करेंगे तो आप लोगों के लिए भी ईजी है। मैं केवल इसको बोर्ड परीक्षा में लिखने का तरीका बता रहा हूँ, क्योंकि कॉम्पिटिशन एग्जाम में तो ये वैसे भी ऑब्जेक्टिव टाइप आना है, वहाँ पे तो आप लोगों को डायग्राम बनाने की आवश्यकता है ही नहीं। तो ये तीन ओम का प्रतिरोध हो गया, वहाँ पर तो आप इनको बहुत आसानी से विथ इन वन सेकेंड आप इसे सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है, ये छः ओम का हो गया। इसके बाद में यहाँ पे अपन ने तीन ओम का प्रतिरोध जोड़ रखा है, ये तीन ओम का हो जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर भी अपन ने तीन ओम का प्रतिरोध जोड़ रखा है, ठीक है, ये अपन ने यहाँ पे छः ओम का प्रतिरोध जोड़ रखा है, ये छः ओम का हो जाएगा। इसके बाद में अपने को तो इन दोनों को रिप्लेस करना है, तो जैसे ही इन दोनों को रिप्लेस करेंगे तो इनकी वैल्यू कितनी हो जाएगी? तीन ओम हो जाएगी। तो वो तीन ओम का प्रतिरोध इसके साथ में तो जुड़ा हुआ है, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट जो है इन दोनों के बीच में तो जुड़ा हुआ है, तो इसकी जगह रिप्लेस कर दीजिए। कितने ओम का प्रतिरोध रिप्लेस करेंगे आप यहाँ पर बताइए, देखें तीन ओम का प्रतिरोध रिप्लेस करेंगे। तो सर जैसे ही तीन ओम का प्रतिरोध रिप्लेस करेंगे वापस आपका वही फॉर्मूला यहीं से सीक्वेंस आपको यूज़ करना है। मैं थोड़ा सा आगे ले लेता हूँ पेज को। इसके बाद में मैं डायग्राम को नीचे की तरफ बनाऊंगा। यहाँ पे डायग्राम को इस तरीके से एरो लगा करके बता देता हूँ। तो इसके साथ में मेरे पास क्या हो जाएगा, अगेन ये तीन और तीन ओम के प्रतिरोध हैं वो श्रेणी संयोजन में है, तो कितने की वैल्यू हो जाएगी इनकी जगह। तो वापस मैं पॉइंट ए और पॉइंट बी बनाता हूँ। ये मेरे पास धीरे धीरे आप लोगों का जो डायग्राम है वो छोटा होता जाएगा ऑब्वियसली, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस हो गया अब इस डायग्राम को बनाने का। तो इस तरीके से आप लिखेंगे, ये तीन ओम का है, ये तीन ओम का है, ये सिक्स ओम का है, और यहाँ पे ये वाला एक प्रतिरोध लगा हुआ है। कितने ओम का है ये? ये आपके पास कितने ओम का प्रतिरोध है सर? तीन ओम का प्रतिरोध है। इसके बाद में यहाँ पे एक सिक्स ओम का प्रतिरोध और लगा हुआ है, इसको भी आप लोगों को बना देना है इस तरीके से। ये एक सिक्स ओम का है। अब बात करते हैं इन दोनों की, तो ये दोनों कितने के हैं? तीन तीन के हैं, श्रेणी में हैं। तो अगेन इन दोनों पॉइंट्स के बीच में आप लोग यहाँ पे एक प्रतिरोध जोड़ दीजिए, जो कि कितने वैल्यू का होगा? सिक्स ओम का होगा। ठीक है, स्टेप को आगे फॉलो कीजिए। वापस आपको पॉइंट ए एंड बी बनाना है।
इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पे अगेन आपको एक तीन ओम का प्रतिरोध लगाना है, ये तीन ओम का प्रतिरोध हो जाता है। यहाँ पे अगेन अपने को छः ओम का प्रतिरोध लगाना है, ये छः ओम का प्रतिरोध हो जाता है। क्लियर है? ये तीन ओम का प्रतिरोध अपने को यहाँ पे लगा देना है, ये तीन ओम का हो गया। तो ये दोनों समांतर क्रम में है छः छः ओम के, तो इनकी जगह अपन कितने ओम का प्रतिरोध बना पाएंगे, वही आपके पास आर बाई एन के फॉर्मूले से इसको सॉल्व करना है। तो छः और छः का आधा कितना हो जाएगा, ये आपके पास इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, तीन ओम की हो जाएगी। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व करेंगे तो बेटर रहेगा, आपके लिए भी रहेगा, एग्जामिनर के लिए भी रहेगा, ठीक है। और आप लोगों के स्कोर के अंदर कतई आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है कि सर ऐसा लिखेंगे तो क्या पता गलत हो जाए, ऐसा लिखेंगे तो आपका प्रश्न है वो गलत नहीं होगा। ए बी ये तीन ओम का प्रतिरोध है, लेकिन आपको इसको पहुंचाना एंड तक रहेगा, चाहे आपको कितने भी डायग्राम बनाने पड़े, डायग्राम को बहुत ध्यान से समझ करके बनाना है। ये आपके पास छः ओम का प्रतिरोध है यहाँ पर, ये दोनों किस में है, श्रेणी क्रम में है। आप ये मत कहना कि सर ये दोनों समांतर क्रम में, क्योंकि ये वाला सिरा है वो बिल्कुल कनेक्टेड है। तो इनकी जगह अपन कितने ओम का प्रतिरोध यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं, छः ओम का प्रतिरोध रिप्लेस कर सकते हैं। तो यही श्रृंखला अपनी चलती जाएगी। अगेन अपन इन दोनों को तीन ओम का प्रतिरोध लगा देंगे, इन दोनों की जगह ये चलिए मैंने तीन ओम का प्रतिरोध लगा दिया, इसके बाद में ये तीन ओम का प्रतिरोध यहाँ पे है ही सही, और इन दोनों के बीच में यहाँ पे कितने ओम का प्रतिरोध है मेरे पास, तीन ओम का प्रतिरोध है। ये तीन ओम का हो गया, और इन दोनों को जब आप रिप्लेस करेंगे तो तीन ओम हो जाएगा। ये पॉइंट आपके पास ए एंड बी है। अब इसका एक डायग्राम और बनाना है अपने को, चलिए इस डायग्राम के अंदर वैल्यू ले लेते हैं। ये तीन और तीन सीक्वेंस सीरीज क्रम में है, तो ये आपके पास पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ये तीन ओम का प्रतिरोध हो गया, और इन दोनों को जब आपने सीरीज में सॉल्व किया तो ये कितने का हो जाएगा आपके पास, छः ओम का प्रतिरोध हो जाएगा। अब आप यहाँ पे वैल्यू लिख सकते हैं, R is equals to R one into R two upon R one plus R two. इसको आप आर वन कह दीजिए और इसको आप आर टू कह दीजिए। तो जब आप इसकी वैल्यू को सॉल्व करेंगे, आपके पास आर की जो फाइनल वैल्यू है वो आ जाएगी six into three upon six plus three, ये एटीन बटे नाइन, दिस इज टू ओम। तो इस पूरे डायग्राम का जो तुल्य प्रतिरोध है वो आपका दो ओम का हो जाता है। बहुत सरल सा प्रश्न है। इस तरीके के कई प्रश्न आपको प्रतियोगी परीक्षाओं में भी मिलने वाले हैं। इसके बाद में अपन अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, प्रश्न संख्या तीन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर तीन जो है वो आप लोग अपनी स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हैं। इस प्रश्न के जैसा एक प्रश्न अपन पहले सॉल्व कर चुके हैं। कुछ लोगों ने हमारे पूरे वीडियोज अच्छे तरीके से देखे हैं तो आप लोगों को याद होगा कि चैप्टर नंबर चार जब अपन ने कैपेसिटर पढ़ा था तो ये जितने भी प्रतिरोध हैं इनकी जगह संधारित्र जुड़े हुए थे।
और वहाँ पर अपन ने संधारित्रों का तुल्य धारिता कैलकुलेट किया था इस तरीके के कॉम्बिनेशन के लिए। तो सेम वही का वही फॉर्मूला यहाँ पे, वही तरीका आप लोगों को यहाँ पे यूज़ करना है। चलिए, जो लोग हमारे चैनल के ऊपर नए हैं उन लोगों को मैं बता दूं कि आप चैप्टर नंबर एक से लेकर के पाँच तक के जितने भी टॉपिक हैं, प्रत्येक टॉपिक के ऊपर क्रम के अनुसार हमारे वीडियोस तैयार किए गए हैं। और आप लोगों के विश्वास से और आप लोगों के वीडियो को, चैनल को पसंद करने के द्वारा अभी राजस्थान सरकार का जो स्माइल प्रोग्राम है उसके अंदर भी हमें स्टार टीचर के रूप में सम्मानित किया गया है। चलिए क्वेश्चन को अपन सोल्व करते हैं। प्रश्न ये कह रहा है कि आप लोगों को एक डायग्राम दे रखा है, इसके अंदर बहुत सारे अनंत तक के प्रतिरोध यहाँ पर जुड़े हुए हैं और इस पूरे कॉम्बिनेशन की तुल्य प्रतिरोध की वैल्यू आप लोगों को कैलकुलेट करनी है। तो अब आप लोग में से कुछ बच्चे कहते हैं कि सर ये तो अनंत के ऊपर है, अपने को क्या पता चलेगा कि अपन कहाँ तक जाएंगे। बिल्कुल आपका जो प्रश्न है वो वाजिब है, लेकिन किस तरीके से अपन इन प्रश्नों को सॉल्व करते हैं। कंपटीशन एग्जाम्स के लिए बेटा मैं आप लोगों को बता दूं कि इन प्रश्नों को जब आप, चाहे वो कैपेसिटर का हो चाहे वो प्रतिरोध वाला प्रश्न हो, पाँच चार बार आप इन प्रश्नों को सोल्व करेंगे तो इनके जो आंसर हैं वो आपके दिमाग में फिक्स हो जाएंगे और आप लोग बहुत जल्दी शीघ्रता से आप इनके आंसर दे पाएंगे। तो this is very important question, इसको आप लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझना है। देखिए वहां पर भी अपने चर्चा करी थी कि इसमें से आप लोगों को एक चीज अलग से छांटनी है, सेलेक्ट करनी है। क्या करना है कि इसके अंदर ऐसा कौन सी कड़ी है जो बार बार रिपीट हो रही है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये दोनों प्रतिरोध हैं, फिर ये दोनों प्रतिरोध हैं, फिर ये दोनों प्रतिरोध हैं। तो ये एक छोटी सी कड़ी है चेन की जो आप लोगों को बार बार रिपीट हो रही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं मान लेता हूं कि इस पूरे संयोजन का जो तुल्य प्रतिरोध है वो कितना है। माना संयोजन का तुल्य प्रतिरोध, माना संयोजन का तुल्य प्रतिरोध कितना है अपन मान लेते हैं। तो इसकी जो वैल्यू है दैट इज आर, ये कितनी है, आर है। और ये जो तुल्य प्रतिरोध आर अपन ने माना है इसी की वैल्यू अपने को फाइंड आउट करनी है, क्योंकि इसको अपन ने तुल्य प्रतिरोध कहा है और तुल्य प्रतिरोध की वैल्यू अपने को कैलकुलेट करनी है। तो इस पूरी श्रृंखला की तुल्य वैल्यू आपने मान ली है। अब आप क्या कहते हैं, आप ये कहते हैं कि सर इसमें से ये जो इतनी सी कड़ी है ये यहां से आप इसको ब्रेक कर सकते हैं। ब्रेक करने का मतलब है, मैं यहाँ पे एक एग्जांपल कहता हूँ कि मान लीजिए समुद्र के अंदर जितना पानी है उसमें से यदि आप एक कप या एक गिलास पानी अगर आप बाहर निकाल लेते हैं तो उसकी वैल्यू में कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ठीक उसी तरीके से यहाँ पे अपन ने इस पूरे प्रतिरोध के अंदर, क्योंकि ये तो इन्फिनिटी तक जा रहा है, ये तो अनंत तक जा रहा है, तो ये जो इस तरीके की जो चेन के स्टेप्स हैं वो तो इन्फानाइट हैं, तो उसमें से एक स्टेप यदि अपन निकाल भी लें तो कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन इससे अपना काम आसान हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं वापस इस डायग्राम को दोबारा बनाता हूँ। ये मेरे पास आर है, ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट अपना बी है और इसके बीच में यहाँ पे एक प्रतिरोध इस तरीके से जुड़ा हुआ है, उसकी वैल्यू स्मॉल आर है।
तो इस पूरे की वैल्यू जब कैपिटल आर है और उसमें से आपने एक कड़ी निकाल ली, बाकी ये इन्फानाइट तक जा रहा है, तो इस बाकी के आगे के बचे हुए भाग का तुल्य प्रतिरोध भी कितना होगा, कैपिटल आर ही तो होना है। इससे ठीक आगे वाले भाग का कैपिटल आर वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ पर मैं इसके आगे इस पूरे कॉम्बिनेशन की जगह एक प्रतिरोध जोड़ देता हूं और उसकी वैल्यू कितनी लिख देता हूं, कैपिटल आर लिख देता हूं। यही एक तरीका है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का। तो यहाँ पर मैं एक प्रतिरोध लगा देता हूं और वो जो प्रतिरोध होगा उसका एक एंड है वो यहाँ जुड़ना है और दूसरा सिरा है वो यहाँ जुड़ना है। तो मैं कुछ इस तरीके से यहाँ पे प्रतिरोध लगा देता हूँ। तो ये मेरे पास एक प्रतिरोध हो गया जिसकी वैल्यू कितनी आ जाती है, कैपिटल आर हो जाती है। ठीक है, अब इस पूरे की, पूरे कॉम्बिनेशन की तुल्य प्रतिरोध कितना है, कैपिटल आर है। तो अब आप इसको एक बार सॉल्व कर लीजिए। तो ये दोनों किस क्रम में है, समांतर क्रम में है, क्योंकि आर एवं कैपिटल आर किस क्रम में है, समांतर क्रम में है, समांतर क्रम में। तो केवल इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा, केवल इन दोनों का तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि सर दोनों प्रतिरोधों का गुणनफल कर दीजिए और बटा में दोनों प्रतिरोधों का योग कर दीजिए, वो इन दोनों की जगह तुल्य प्रतिरोध अपन रिप्लेस कर सकते हैं। तो इन दोनों का जो तुल्य प्रतिरोध की वैल्यू है वो रिप्लेस कर दीजिए और दोनों की जगह एक प्रतिरोध लिख दीजिए। तो यहाँ पर मुझे इसका एक नया डायग्राम और बना लेना चाहिए। तो वो जो डायग्राम बनेगा वो कुछ इस तरीके का बनेगा। ये आपका स्मॉल आर का प्रतिरोध है वो तो यहाँ पे रहना ही है, ये स्मॉल आर लिख दिया, this is point A and this is point B, और इन दोनों के बीच का जो तुल्य प्रतिरोध है वो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। और इसकी वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है sir R R upon capital R plus small R. ठीक है, अब ये दोनों किस क्रम में है, श्रेणी क्रम में है। तो श्रेणी संयोजन, ये कौन सा संयोजन है, श्रेणी संयोजन है। श्रेणी संयोजन क्यों है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि पहले प्रतिरोध का दूसरा सिरा इस आगे वाले प्रतिरोध के पहले सिरे से जुड़ा हुआ है और यहाँ पर मैं ए और बी पॉइंट के बीच में बैटरी जोड़ देता हूं। तो जैसे आप बैटरी जोड़ेंगे, प्रतिरोधों की वैल्यू अलग-अलग होने के बावजूद भी इन दोनों में बहने वाला जो करंट है वो समान है। तो श्रेणी संयोजन का तुल्य प्रतिरोध कितना हो जाएगा, इसकी वैल्यू हो जाएगी सर दोनों को जोड़ दीजिए तो R plus R R upon R plus R. Clear है। और ये पूरा क्या है, ये पूरा ऊपर वाला कॉम्बिनेशन ही तो है, यही तो कॉम्बिनेशन है। और इस पूरे कॉम्बिनेशन का तुल्य प्रतिरोध आपने कैपिटल आर मान रखा है पहले से। तो अब क्या करेंगे कि ये जो नीचे आपके पास पूरी वैल्यू आई है, ये इस पूरे संयोजन की तुल्य वैल्यू है और पूरे संयोजन की तुल्य वैल्यू आपने पहले से मान रखी है। अतः इक्वेशन क्या बन जाएगी कि पूरे संयोजन की तुल्य वैल्यू आर मानी थी, जिसकी वैल्यू आपके पास R plus R R upon R plus small R I है, ठीक है। और आपको फाइंड आउट क्या करना है, तुल्य प्रतिरोध ही तो निकालना है, जो कितना माना है आपने, कैपिटल आर माना है, तो कैपिटल आर की वैल्यू आपको यहाँ पे फाइंड आउट करनी है। तो इस इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व कर लीजिए, यहाँ पे आप एलसीएम ले लीजिए, तो ये वैल्यू आ जाती है आर, यहाँ पे मेरे पास एलसीएम आ गया, मेरे पास आर प्लस आर, ये आर से यहाँ से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा मेरे पास कितना, small R into capital R plus small R square plus, इसको भी मैं इसी फॉर्म में लिख लेता हूँ स्मॉल आर कैपिटल आर। इस फॉर्म को भी आप दूसरी तरफ ले जाइए तो ये किस में चला जाएगा, गुणनफल में चला जाएगा। तो गुणा जब हो जाएगा तो आपके पास वैल्यू हो जाएगी this is R square, this is R capital R, ये आपके पास हो जाएगा आर स्क्वायर और इधर हो जाएगा टू आर कैपिटल आर, ये दोनों प्लस हो जाएंगे। इसमें से ये एक पोर्शन तो इससे यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इक्वेशन को थोड़ा सा सॉल्व करते हैं। तो आपके पास ये इक्वेशन हो जाएगी आर का स्क्वायर, इसको दूसरी तरफ ट्रांसफर कीजिए, minus R capital R minus R का square, this is equals to zero. ये क्या है, द्विघात समीकरण है, द्विघात समीकरण, ठीक है। और द्विघात समीकरण में आपको किसके फॉर्म में लेनी है, ध्यान दें भैया, यहाँ पे आप इस स्मॉल आर स्क्वायर के फॉर्म में भी ले सकते हो और कैपिटल आर स्क्वायर के फॉर्म में भी ले सकते हो। तो ये होता है आपका A X square plus B X plus C is equals to zero, और इसका जो हल है वो आपका होता है श्रीधराचार्य सूत्र से, श्रीधराचार्य सूत्र से। तो श्रीधराचार्य सूत्र से आपके पास x की वैल्यू क्या आती है, वैल्यू आती है sir minus B plus minus root B square minus four A C upon two A. आप लोगों ने कक्षा दस के अंदर और उससे पहले की कक्षाओं के अंदर ये श्रीधराचार्य फॉर्मूला पढ़ा होगा। तो यहाँ पर एक अक्षर प्रॉब्लम आती है कि बच्चे इस स्मॉल आर स्क्वायर के फॉर्म में इस इक्वेशन को ले लेते हैं और यहीं से पूरा सवाल गलत हो जाता है। आपको इस इक्वेशन को किस फॉर्म में लेना है, जिसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है उसके रूप में आपको आर स्क्वायर के रूप में बनाना है। तो यहाँ पे आपको कैपिटल आर की वैल्यू फाइंड आउट करनी है, ना कि स्मॉल आर की, ठीक है। तो इस फॉर्मूले की जब आप यहाँ से तुलना करेंगे तो आपके पास ए की वैल्यू क्या हो जाएगी सर, वन हो जाएगी, क्योंकि इसके गुणनफल में वन है। बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, इसके गुणनफल में माइनस आर है, और सी की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस का आर स्क्वायर है। इसलिए आपके पास कैपिटल आर की वैल्यू क्या हो जाएगी, माइनस बी की जगह लिखिए minus R plus minus root B का स्क्वायर, तो माइनस आर का स्क्वायर माइनस फोर, ए की वैल्यू वन है और सी की वैल्यू माइनस आर का स्क्वायर है, अपॉन टू ए, टू लिख दिया, ए की वैल्यू वन है। चलिए लिख लेता हूँ एक बार के लिए, सॉल्व कर लेते हैं अपन। तो आर की वैल्यू आपके पास क्या हो जाएगी सर, माइनस माइनस तो प्लस आर हो गया, रूट में लगा दिया, ये आपके पास हो जाएगा माइनस आर का स्क्वायर करोगे तो आर का स्क्वायर, ये माइनस माइनस भी प्लस में बन जाएगा, ये आपके पास हो जाएगा फोर आर स्क्वायर, अपॉन में रह जाएगा टू। चलिए सॉल्व कर लीजिए, आर प्लस माइनस ये four R square plus R square five R square हो जाएगा, और उसका रूट जब लिखूंगा मैं तो फाइव के ऊपर तो रूट रह जाएगा और आर स्क्वायर का रूट है वो कैंसिल हो जाएगा, ये टू की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर है? कभी भी प्रतिरोध है वो नेगेटिव नहीं होता है, कभी भी प्रतिरोध की वैल्यू है वो नेगेटिव नहीं होती है। जैसे धारिता नेगेटिव नहीं होती है वैसे प्रतिरोध भी नेगेटिव नहीं होता है। क्योंकि प्रतिरोध कभी ऋणात्मक नहीं होता है होता है अतः नेगेटिव को क्या करना है अपने को, छोड़ना है। तो जैसे ही आप नेगेटिव छोड़ेंगे आपके पास आर की जो वैल्यू है ये हो जाएगा आर प्लस माइनस, माइनस तो यहाँ से अपन ने रिमूव कर दिया है, फाइव आर अपॉन टू, इसमें से आर आप कॉमन ले लीजिए, one plus root five upon two, this is the answer. तो ये आपकी इस प्रश्न का उत्तर हो जाता। तो ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, वीडियो को पॉज करते हुए चलिए और आप बार-बार इसको लिखते जाइए और एंड तक प्रश्न को समझना है। तो this is very important question. चलिए क्लियर है, अगले वाले प्रश्न पे चलते हैं। अब प्रश्न संख्या चार पे चलते हैं। प्रश्न अपने से कह रहा है कि एक ओम, दो ओम तथा तीन ओम के तीन प्रतिरोध हैं, one ohm, two ohm and three ohm. ये तीन प्रतिरोध हैं और ये तीनों के तीनों श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं, श्रेणी क्रम में, ठीक है। पहला प्रश्न कह रहा है इनका तुल्य प्रतिरोध क्या होगा, तुल्य प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। तो सबसे पहले अपने को तुल्य प्रतिरोध का फॉर्मूला लिखना चाहिए, R S is equals to R one plus R two plus R three, और ये वैल्यू कितनी हो जाएगी one plus two plus three, तो ये वैल्यू हो जाएगी अपने पास सर सिक्स ओम। चलिए पहला प्रश्न तो आप लोगों का पहला पार्ट तो इसका क्लियर हो गया। आगे प्रश्न कह रहा है कि यदि प्रतिरोध का जो संयोजन है वो 12 वोल्ट की बैटरी से जोड़ा जाए तो V की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी, 12 वोल्ट की, 12 वोल्ट की बैटरी से इसे जोड़ दिया गया है। क्यों ना अपन इसका एक डायग्राम बना लें, अपने लिए इजी हो जाएगा। तो डायग्राम अपन यहाँ पे बना लेते हैं। ये एक ओम का प्रतिरोध है, ये दो ओम का प्रतिरोध है और ये अपने पास तीन ओम का प्रतिरोध है, और ये तीनों के तीनों एक बैटरी से कनेक्टेड हैं और बैटरी का जो विभवांतर है वो आपको दे रखा है। और यहाँ पे अपन एक स्विच भी लगा देते हैं।
ठीक है, स्विच को अपन जैसे ही क्लोज करेंगे, ये 12 वोल्ट की बैटरी है, ये 1 ओम है, ये 2 ओम है, ये 3 ओम की वैल्यू है। बैटरी को ऑन करते ही इसके अंदर करंट फ्लो हो जाना शुरू हो जाएगा। ठीक है, 12 वोल्ट की बैटरी से कनेक्टेड किया गया है जिसका कोई आंतरिक प्रतिरोध नहीं है। आंतरिक प्रतिरोध आपको नगण्य दे रखा है। सवाल कह रहा है कि प्रत्येक प्रतिरोध के सिरे पर वोल्टता ज्ञात कीजिए। तो ये जो पहला प्रतिरोध है इसके सिरे पर वोल्टता कितनी है, दूसरे सिरे पर वोल्टता कितनी है और तीसरे सिरे पर वोल्टता कितनी है। प्रतिरोधों के श्रेणी क्रम संयोजन को आपने अच्छे से पढ़ा है। मैं आप लोगों को बता दूं कि इस चैप्टर के जितने भी टॉपिक हैं सबके क्रम के अनुसार जो वीडियो है उनकी लिस्ट है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन के अंदर उन सबका लिंक मिल जाएगा। आप लिंक पे जाकर के एक एक टॉपिक को अच्छे से क्लियर करें। आफ्टर दैट आप इस numerical के ऊपर जाइए, तब आप लोग इन numerical को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। तो सवाल ये कह रहा है कि श्रेणी क्रम संयोजन में जितने भी प्रतिरोध होते हैं सबके सिरे पर विभवांतर की वैल्यू समान होती है कि अलग-अलग होती है। पढ़ के आए हैं अपन श्रेणी संयोजन में अलग-अलग होती है। तो इन सब की वैल्यू आपको चाहिए। प्रतिरोधों का मान आपको दे रखा है। श्रेणी संयोजन में सब में से बहने वाली, सब प्रतिरोधों में से बहने वाली धारा क्या होती है सर? समान होती है। अरे भैया समान तो होती है पर होती कितनी है? तो ओम का नियम लगा दीजिए। तो ओम का नियम जब आप लगाएंगे तो यहाँ पे मैं लिखता हूं ओम नियम से। तो ओम का नियम कहता है कि V is equals to I R, तो I is equals to V upon R। तो V आपको दे रखा है 12 वोल्ट और तुल्य प्रतिरोध कितना है? अकेला प्रतिरोध काम नहीं करेगा, सभी प्रतिरोधों का प्रभाव यहाँ पे कंबाइन हो जाएगा जो कि 6 ओम है। तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी 2 एम्पियर की। तो कहने का मतलब यहाँ से 2 एम्पियर का करंट फ्लो होगा। तो 2 एम्पियर का करंट जब इसके अंदर से जाएगा तो V one equals to क्या हो जाएगा? I R one. अच्छा सर बताइए आई के साथ 1 क्यों नहीं लगाया? अरे भैया श्रेणी संयोजन है और श्रेणी संयोजन में सब में से जाने वाला करंट तो इक्वल होगा ना, तो उसको 1 2 3 तो अपन लिख ही नहीं सकते क्योंकि तीनों की वैल्यू समान है। तो वी वन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? करंट 2 है, प्रतिरोध 1 है, मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 वोल्ट आ जाएगा। इसी प्रकार से V two I R two, two into two कितना वोल्ट? 4 वोल्ट। वी थ्री कितना हो जाएगा? चलिए बताइए वी थ्री कितना हो जाएगा? V three I R three, two into three, this is six volt. अगर आप लोगों को चेक करना है कि मेरा प्रश्न गलत है या सही है तो श्रेणी संयोजन में इन सभी विभवांतरों का जो योग है वो बैटरी के योग के इक्वल होना चाहिए, क्योंकि ये सारा का सारा विभवांतर बैटरी के द्वारा ही प्रोवाइड किया जा रहा है। तो 4 और 2 6 और 6 12 वोल्ट, इसका मतलब अपना आंसर है वो सही है। तो इस तरीके से अपना चौथा प्रश्न यहाँ पे क्लियर हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला प्रश्न संख्या पाँच अपने को क्या कह रहा है? ये जो प्रश्न है वो आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा है। आप लोगों ने थोड़ा सा प्रश्न भी यदि पढ़ा तो आपको आइडिया लग जाएगा कि ये कौन से टॉपिक का प्रश्न है। आप लोगों ने प्रतिरोध की जो निर्भरता है वो टेम्परेचर के ऊपर भी होती है और किस तरीके से होती है उसका रिलेशन आपने एक वीडियो के अंदर बहुत अच्छे से पढ़ा है, प्रतिरोधों के ऊपर ताप का प्रभाव। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सवाल कह रहा है कि कमरे का टेम्परेचर 27 डिग्री सेल्सियस है, उसके ऊपर तापन अवयव का प्रतिरोध 100 ओम है, यानी 27 डिग्री सेल्सियस के ऊपर 100 ओम का प्रतिरोध है। यदि तापन अवयव का प्रतिरोध 117 ओम हो जाए, तापन अवयव का प्रतिरोध 117 ओम, यानी प्रतिरोध बढ़ रहा है, और प्रतिरोध कब बढ़ेगा? टेम्परेचर के बढ़ने से प्रतिरोध बढ़ेगा। तो वो अवयव का ताप कितना है, यानी टी वन आपको दे रखा है, मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ कि टी वन है दैट इज ट्वेंटी सेवन. चलिए इसको सेल्सियस में रहने दीजिए, आप यदि इसको कैल्विन में करेंगे तो आपको दो सौ तिहत्तर योग करना पड़ेगा। और चलिए अपन योग करके लिख लेते हैं, तो दो सौ तिहत्तर जब आप योग करेंगे तो ये आपके पास 300 केल्विन हो जाएगा। इस समय जो प्रतिरोध आपको दे रखा है वो 100 ओम है। इसके बाद में बात कह रहा है कि टी टू का जो टेम्परेचर है वो कितना है और उस टेम्परेचर के ऊपर जो प्रतिरोध है वो आपका 117 ओम का हो जाता है। ये चार बातें आप लोगों को यहाँ पे दे रखी हैं। प्रतिरोधक के पदार्थ का प्रतिरोधक ताप गुणांक आपको दे रखा है और प्रतिरोध ताप गुणांक को अपन किससे डिनोट करते हैं? अल्फा से डिनोट करते हैं। तो ये वैल्यू दे रखी है one point seven zero into ten की पावर माइनस फोर। मात्रक भी आप लोगों को याद होना चाहिए और यदि याद नहीं है तो आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे सेल्सियस इनवर्स दे रखा है। मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि जब यहाँ पे सेल्सियस इनवर्स दे रखा है तो आपको 100% ये सेल्सियस के अंदर ही रखना है, इसको कैल्विन के रूप में नहीं बदलना है, ठीक है। तो ये कैल्विन के अंदर आप लिख जरूर सकते हैं यहाँ पर, पर यूज आपको सेल्सियस के फॉर्मेट के अंदर ही करना है। सवाल कह रहा है कि उसका टेम्परेचर कितना है, उसके बाद वाला टेम्परेचर कितना है। चलिए बताइए क्या फॉर्मूला पड़ा है। सर फॉर्मूला पड़ा है आर टी, आर टी का मतलब है बाद का temperature, that is equal to R zero one plus alpha delta T, ये पड़ा। तो इसको मैं दोबारा लिख दूं तो R two that is R one one plus alpha, और डेल्टा टी का मतलब क्या होता है, ये वैल्यू होती है T two minus T one. Delta T का मतलब होता है टेम्परेचर का डिफरेंस। हो गया। चलिए आर टू की वैल्यू आपको दे रखी है one hundred seventeen, this is equals to hundred into one plus alpha की वैल्यू वन पॉइंट सेवन टेन की पावर माइनस फोर, और इसको आप T two minus T two minus कितना रहने दीजिए, ट्वेंटी सेवन रहने दीजिए। टी वन की वैल्यू मैं यहाँ पे रिप्लेस कर देता हूँ।
अब ये हंड्रेड है आप लोगों के पास, ये हंड्रेड यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो दूसरी तरफ जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास one point one seven, this is equals to one plus one point seven ten minus four T two minus twenty seven हो जाएगा। दिक्कत इसमें नहीं है। आपको वैल्यू किसकी फाइंड आउट करनी है, टी टू की। तो इसमें से जो सबसे ज़्यादा दूर है उसको भगाओ, ये वन सबसे ज़्यादा दूर है जो कि किसमें है, प्लस की वैल्यू है, दूसरी तरफ जाएगा माइनस में, तो इसमें से जब आप माइनस करेंगे तो आपके पास वैल्यू हो जाएगी zero point one seven, this is equals to one point seven ten की power minus four T two minus twenty seven. ये यहाँ पे मल्टीप्लाई में वैल्यू है, कहाँ जाएगी, डिवाइड में जाएगी, तो zero point one seven divided by one point seven, ये टेन की power minus four T two minus twenty seven. Easy हो गया, आप तो कैलकुलेशन कर पाएंगे भैया, या पूरी की पूरी माथापच्ची मेरे से ही करवाओगे। चलिए कर लेते हैं। ये पॉइंट हटेगा ऊपर जीरो, ये पॉइंट हटेगा नीचे दो जीरो लग जाएगा, तो ये ऊपर आपके पास सत्रह हो गया, नीचे सत्रह हो गया, तो सत्रह से सत्रह कैंसिल आउट हो जाएगा। ऊपर टू जीरो है, नीचे एक जीरो है, तो एक जीरो उससे कैंसिल आउट हो जाएगा, तो ऊपर दस बच गया, ऊपर कितना रह गया, नीचे रह गया ना दस, ऊपर एक जीरो आया था, इस पॉइंट को हटाने पर नीचे दो जीरो आए हैं तो नीचे एक दस रह गया, दस को यहाँ से मल्टीप्लाई करोगे तो ये दस की पावर माइनस तीन रह जाएगा, ऊपर जाएगा तो ये दस की पावर प्लस का तीन हो जाएगा, हज़ार हो जाएगा। ये T two minus twenty seven है और यहाँ से माइनस के ट्वेंटी सेवन को आप दूसरी तरफ भेजोगे तो वो एक हज़ार में प्लस होकर के एक हज़ार सत्ताईस मात्रक डिग्री सेल्सियस के अंदर आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपके इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन हो जाता है। हालांकि मैं आप लोगों को एक बात और बता दूं, इस प्रश्न का जो तरीका है वो अभी आपको थोड़ा सा बहुत इजी दे रखा था, इसके अंदर एक स्टेप और दे सकता है, पहला टेम्परेचर, दूसरा टेम्परेचर और एक थर्ड टेम्परेचर और दे सकता है। दो टेम्परेचर के संगत दो रेजिस्टेंस आपको दिए हुए रहेंगे, तीसरे टेम्परेचर के संगत रेजिस्टेंस पूछ सकता है, बट दैट टाइम आपको अल्फा नहीं दिया हुआ होगा, यानी अल्फा आप लोगों को पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो इसके जैसा एक एग्जाम्पल अपन ने सॉल्व किया है, वहाँ पर वीडियो में जाकर के आप उस एग्जाम्पल को अच्छे तरीके से समझ सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छः अपने से कह रहा है, पढ़िए देखिए स्क्रीन के ऊपर आप लोगों को प्रश्न दिख रहा है। पंद्रह मीटर लंबे, तो मैं इसके साथ साथ लिखता जाऊं, L is equals to दे रखा है फिफ्टीन मीटर, एक लंबे छह गुणा दस की पावर माइनस सात मीटर स्क्वायर अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल, तो एरिया भी मैं लिख लेता हूं इसके साथ। एरिया की वैल्यू कितनी दे रखी है, छह इंटू दस की पावर माइनस सात मीटर स्क्वायर के अंदर दे रखा है।
वाले तार से नगण्य धारा प्रवाहित की गई है, इसका प्रतिरोध पांच ओम है। आर की वैल्यू आप लोगों को दे रखी है, कितनी है, फाइव ओम है। ठीक है, प्रायोगिक तार पर तार के पदार्थ की प्रतिरोधकता क्या होगी, रो की वैल्यू अपने को यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। चलिए, तो प्रश्न के अंदर आप लोगों को एल की एरिया और प्रतिरोध दे रखा है, रो कैलकुलेट करना है। सिंपल है भैया, कौन बताएगा देखें कि यहाँ पे रो की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए फॉर्मूला कौन सा लगेगा। प्रतिरोध और प्रतिरोधकता के बीच में एक रिलेशन आपने पढ़ा है। रिलेशन ये पढ़ा है कि sir R is equals to होता है रो लंबाई अपॉन एरिया। ठीक है, और आपको रो फाइंड आउट करना है तो लंबाई और एरिया को दूसरी तरफ भेज दीजिए, तो आपके पास वैल्यू आ जाएगी कि sir rho that is equals to आपके पास आर, इसके साथ में एरिया चला जाएगा और बट्टा में लंबाई आ जाएगी। तो सबकी वैल्यूज आप एक साथ लिखते जाएं। पाँच हो गया, छः इंटू दस की पावर माइनस सात हो गया, और मीटर दे रखा है आपको फिफ्टीन, तो ये पाँच से जाएगा नीचे पंद्रह तीन बार, और तीन का जाएगा ऊपर भाग दो बार, तो दो इंटू दस की पावर माइनस सात वैल्यू आ जाएगी। प्रतिरोध है तो मात्रक लगा दीजिए, क्या लिखेंगे, ओम इंटू मीटर। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स यहाँ पर क्लियर हो जाता है। इसके बाद अपना प्रश्न संख्या सात पढ़ते हैं। देखिए स्क्रीन के ऊपर एक तांबे का तार है जिसका काट क्षेत्रफल एक एम एम स्क्वायर है। लिख लेता हूं मैं, एरिया आपको दे रखा है one M M square millimetre square. तो सॉल्व कर लीजिए, एक बार मिलीमीटर को मीटर में बदलने पर दस की पावर माइनस तीन से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ पे तो आपको एरिया दे रखा है तो एरिया को तो डबल बार करना पड़ेगा ना, तो दस की पावर माइनस तीन इंटू दस की पावर माइनस तीन, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ दस की power minus six metre square. यदि किसी को इसके अंदर कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप ऊपर जो हमारे व्हाट्सअप नंबर दे रखे हैं उनके ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं, आपको हर एक प्रश्न का आंसर है वो मिलेगा, हर एक प्रश्न का समाधान किया जाएगा। सवाल कह रहा है इसके बाद में कि इसमें से 0.5 एम्पियर की धारा प्रवाहित की जा रही है, तो आई की वैल्यू आपको दे रखी है यहाँ पर कितनी, 0.5 एम्पियर। ठीक है सर, इतना तो आसान है, समझ में आ गया। यदि एकांक आयतन में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8.5 दस की पावर बाईस, आठ पॉइंट पाँच इंटू दस की पावर बाईस, और नीचे मात्रक क्या दे रखा है आगे, अपॉन सेमी क्यूब, प्रति सेमी क्यूब दे रखा है। तो एकांक आयतन में जो इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है जिसे इलेक्ट्रॉनों की संख्या घनत्व कहते हैं, किससे रिप्रेजेंट करते हैं अपन, एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसकी वैल्यू आप लोगों को यहाँ पे दे रखी है। इलेक्ट्रॉनों का अपवहन वेग कैलकुलेट कीजिए, तो अपवहन वेग को अपन वी डी से लिखते हैं, जिसकी वैल्यू आप लोगों को यहाँ पर फाइंड आउट करनी है।
अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह है कि सर ये जो एन की वैल्यू दे रखी है वो प्रति सेमी क्यूब में दे रखी है, यानी एक सेंटीमीटर लंबा चौड़ा ऊंचा यदि कोई पदार्थ है तो उसके अंदर इतने इलेक्ट्रॉन हैं। लेकिन लंबाई का जो आयतन का मात्रक होता है वो तो मीटर क्यूब होता है, तो हर एक सेंटीमीटर को आपको मीटर में बदलना पड़ेगा, हर एक सेंटीमीटर को। तो जैसे ही आप मीटर लेंगे तो मीटर का मतलब तो बहुत बड़ा एरिया हो जाएगा और बड़े एरिया के अंदर तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या ज़्यादा हो जाएगी। तो हर एक सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए आप लोगों को हर एक सेंटीमीटर को मीटर में बदलने के लिए हंड्रेड का भाग लगाया जाता है। पर यहाँ पे जो सेंटीमीटर है वो डिवाइड में है, ध्यान देना, सेंटीमीटर ऊपर नहीं है जिसको आप मीटर में बदल रहे हैं, ये सेंटीमीटर बटा में है। तो बटा में है तो अब आपको इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और सेमी क्यूब है इसलिए हंड्रेड से तीन बार गुणा करना पड़ेगा। तो ये आपके पास वैल्यू हो जाएगी आठ पॉइंट पाँच दस की पावर बाईस तो पहले से है, और अगर आप इसको दस की पावर दो से तीन बार गुणा करेंगे तो दस की पावर छः और हो जाएगा, तो बाईस और छः दस की पावर अट्ठाईस हो जाएगा और मात्रक लग जाएगा प्रति मीटर क्यूब। अब आप अपवहन वेग की वैल्यू कैलकुलेट कर लीजिए। तो अपवहन वेग की वैल्यू में फॉर्मूला क्या होता है, आपने अपवहन वेग में और विद्युत धारा में एक संबंध पढ़ा है, I is equals to I is equals to N E A V D. Clear है? यहाँ से मुझे वैल्यू किसकी चाहिए, वी डी की चाहिए, तो क्यों ना मैं फॉर्मूले को यहीं सॉल्व कर लेता हूँ। तो I upon N E A हो जाएगा। तो आई की वैल्यू आपने 0.5 ले रखी है यहाँ पर, एन की वैल्यू अभी आपने 8.5 दस की पावर 28 हो गया। E is the charge of electron, एक पॉइंट छः दस की पावर माइनस उन्नीस होता है, इंटू एरिया, तो एरिया आपको दस की पावर माइनस छः दे रखा है। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए और सॉल्व करके इसका आंसर कैलकुलेट कर लीजिए। तो इसको सॉल्व करने पर जो अपवहन वेग की वैल्यू आती है वो आती है थ्री पॉइंट सेवन एंड दस की पावर माइनस फाइव। अपवहन वेग वेलोसिटी है तो मीटर पर सेकंड इसकी यूनिट आ जाएगी। तो इस तरीके से ये आपका प्रश्न सॉल्व हो जाता है। क्लियर है सबको? प्लीज़ सब लोग अपना फीडबैक है वो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या एट पे चलते हैं। पढ़िए प्रश्न संख्या आठ स्क्रीन के ऊपर क्या कह रहा है, किस ताप पर, यानी टेम्परेचर की वैल्यू आपको पता करनी है, किस टेम्परेचर पर तांबे के एक तार का प्रतिरोध उसके जीरो डिग्री सेंटीग्रेड ताप पर प्रतिरोध का दुगुना हो जाता है। यानी जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर जितना उसका टेम्परेचर है उससे दुगुना हो जाता है। तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूं कि मेरे पास जो टी वन की वैल्यू दे रखी है वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, टी टू की वैल्यू है वो मुझे फाइंड आउट करनी है।
और बाद वाला जो प्रतिरोध है वो आपका दुगुना हो जाता है पहले वाले प्रतिरोध से। तो ये सारी बातें आपको प्रश्न की भाषा समझ करके लिखनी होगी। तांबे के लिए प्रतिरोध ताप गुणांक जो अल्फा होता है उसकी वैल्यू आपको दे रखी है फोर इंटू टेन की power minus three degree Celsius inverse. ठीक है, तो आपको टी टू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। आपको आइडिया लग गया होगा कि यहाँ पे फॉर्मूला अपने को कौन सा यूज़ करना है। तो वही फॉर्मूला आप लोगों को यूज़ करना है कि R two is equals to R one, बाद का प्रतिरोध बराबर पहले का प्रतिरोध इंटू वन प्लस अल्फा, यहाँ पे टी डेल्टा टी यानी T two minus T one की वैल्यू आने वाली होती है। ठीक है, आर टू की वैल्यू कितनी दे रखी है सर, टू आर वन दे रखी है, तो ये मैं लिख लेता हूँ two R one, this is equals to R one, यहाँ पे दे रखा है वन प्लस अल्फा को मैं अल्फा की वैल्यू लिख लेता हूँ फोर दस की पावर माइनस थ्री, यहाँ पे टी टू की वैल्यू और माइनस इसकी वैल्यू तो जीरो में है, जीरो वैल्यू दे रखी है तो जीरो लिख दीजिए। ये आर वन से आर वन कैंसिल आउट हो गया, ये जो वन है वो जब दूसरी तरफ ट्रांसफर होगा माइनस में हो जाएगा, तो टू माइनस वन होगा तो यहाँ पे वन रह जाएगा। This is equals to four into ten की पावर माइनस थ्री और इंटू में आपके पास टी टू आ जाएगा, क्योंकि माइनस जीरो करने पर तो वही वैल्यू रह जाती है। ये सारी वैल्यू यहाँ पे मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में चली जाएगी, तो वन अपॉन फोर और इसको मैं ऊपर ले जाता हूँ तो ये दस की पावर थ्री हो जाएगा टी टू की वैल्यू। तो वन में जब आप फोर का भाग लगाएंगे ये जीरो पॉइंट दो पाँच इंटू एक दस की पावर तीन, इसको जब आप सॉल्व करेंगे तो ये दो सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। टी टू की वैल्यू आपके पास टू फिफ्टी हो जाती है। बहुत इजी सा क्वेश्चन है, बस प्रश्न को समझना है, प्रश्न की भाषा समझनी है, प्रश्न की आवश्यकता समझनी होती है कि आपको कहाँ तक जाना है और उसके लिए आपको कौन सा फॉर्मूला है उसकी ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरीके से आठ प्रश्न अपने इस चैप्टर के यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलिए प्रश्न संख्या नौ पढ़ते हैं। सवाल कह रहा है कि किसी कार की संचायक बैटरी, संचायक बैटरी मतलब बताइए कौन सा सेल है, प्राथमिक सेल है कि द्वितीयक सेल है? कार की जो बैटरी होती है वो प्राथमिक होता है कि द्वितीयक होता है? सर वो तो चार्जेबल होता है, चार्जेबल होता है तो वो सेकेंडरी सेल है। तो सवाल कह रहा है कि कार की संचायक बैटरी का विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट है। विद्युत वाहक बल को अपन ई से प्रदर्शित करते हैं, जिसकी वैल्यू आपको 12 वोल्ट दे रखी है। ठीक है सर। यदि बैटरी का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल आर से अपन इसे दिखाते हैं, जिसकी वैल्यू दे रखी है 0.4 ओम। ठीक है सर।
तो बैटरी से ली जा सकने वाली अधिकतम धारा कितनी है? आई मैक्सिमम की वैल्यू आपको यहाँ पर फाइंड आउट करनी है। ठीक है, तो आई मैक्सिमम की वैल्यू फाइंड आउट करने के लिए मैं यहाँ पे सिंपल एक सर्किट बनाता हूँ। तो ये मेरा सर्किट है, ये सर्किट के अंदर बाह्य प्रतिरोध कैपिटल आर लगा हुआ है, ये बैटरी लगी हुई है, ये बैटरी का इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल आर लगा हुआ है, और ये यहाँ पे लिख दिया अपन ने, ये बैटरी का विद्युत वाहक बल है। इसके अंदर से जाने वाली धारा को मैक्सिमम करना है। तो मैक्सिमम करंट फ्लो करने के लिए एक शर्त होती है, धारा का मान अधिकतम होने के लिए प्रतिरोध की वैल्यू कम से कम होनी चाहिए। अब सेल का जो इंटरनल रेजिस्टेंस है, आंतरिक प्रतिरोध है, उसको तो अपन कम कर नहीं सकते। तो क्या कर सकते हैं कि ये जो बाह्य प्रतिरोध है, जैसे आप बैटरी जोड़ेंगे तो इस परिपथ के अंदर से धारा बहेगी, आपको इस धारा की वैल्यू मैक्सिमम करनी है। तो धारा की वैल्यू मैक्सिमम करने के लिए प्रतिरोध कम से कम होना चाहिए, और ये वाला प्रतिरोध आप चेंज कर नहीं सकते। तो कौन सा प्रतिरोध चेंज करेंगे? ये जो आर है, कैपिटल आर है, बाह्य प्रतिरोध है, इसकी वैल्यू आप जीरो ओम रख दीजिए। तो जैसे ही आप इसकी वैल्यू जीरो ओम रखेंगे, इस परिपथ के अंदर से जाने वाली धारा है वो मैक्सिमम हो जाएगी। ठीक है, तो अब आप लोगों ने टर्मिनल वोल्टता की परिभाषा में एक फॉर्मूला लिखा था। क्या होता है कि V is equals to, यानी विद्युत वाहक बल है वो होता है I into R plus small r। ठीक है, और I maximum के लिए, I maximum के लिए R is equals to कितना होना चाहिए? जीरो ओम होना चाहिए। ठीक है, तो जैसे ये जीरो ओम होगा, अब आप वैल्यू रख दीजिए। तो ये है मेरे पास बारह, आई की वैल्यू रख लेता हूं मैं, ये जीरो हो गया और इसकी वैल्यू मेरे पास कितनी है, जीरो पॉइंट फोर है। तो जैसे जीरो पॉइंट फोर को अपन यहाँ पे डिवाइड करेंगे तो बारह बटे जीरो पॉइंट चार, this is equals to I, then I is equals to कितना हो जाएगा, ये पॉइंट हटेगा ऊपर जीरो चला जाएगा, दिस इज थर्टी एम्पियर। तो आई मैक्सिमम की वैल्यू है वो मेरे पास तीस एम्पियर की हो जाएगी। तो ये तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट था। यहाँ पे समझने वाली बात यही है कि धारा की वैल्यू मैक्सिमम होने के लिए प्रतिरोध है वो जीरो होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रश्न संख्या दस क्या कह रहा देखिए, एक कुंडली जिसका प्रतिरोध दे रखा है, प्रतिरोध को अपन आर से लिखते हैं, वैल्यू दे रखी है चार पॉइंट दो ओम। प्रश्न के साथ साथ अपन इनकी वैल्यूज को लिखते जाते हैं। एक कुंडली है, कुंडली का मतलब अगर अपन आगे जब फिजिक्स पढ़ेंगे तब आपको समझ में आएगा कि कुंडली क्या होती है। अभी के लिए आप केवल इतना समझ लीजिए कि जिस तरीके से कोई पंखा है, बल्ब है, उस तरीके का कोई छोटा सा उपकरण है, यानी आप लोगों की जो पानी गर्म करने की रोड होती है उसकी यहाँ पे चर्चा कर रहा है। एक कुंडली है जिसका प्रतिरोध चार पॉइंट दो ओम है, पानी में डूबी हुई है। ठीक है, यदि इसमें दो एम्पियर की धारा I is equals to two ampere की धारा, विद्युत धारा है, वो 10 मिनट के लिए प्रवाहित होती है। Time t is equals to दे रखा है 10 मिनट, और इसको मिनट को सेकंड में बदल लेते हैं अपन भैया, क्योंकि ऐसा ही मात्रक तो सेकंड ही होता है ना, तो ये 600 सेकंड हो जाएगा, 600 सेकंड्स, ठीक है, प्रवाहित होती है। तो कुंडली में कुल कितने कैलोरी की ऊष्मा उत्पन्न होगी? ऊष्मा जो दे रखी है वो भी आपको कैलोरी में कन्वर्ट करनी है, कैलोरी में कैलकुलेट करनी है। तो आपके पास प्रतिरोध है, धारा है और समय है, और कितनी ऊष्मा, ऊष्मा का मतलब है विद्युत ऊर्जा कितनी होगी, इस प्रतिरोध के द्वारा कितनी विद्युत ऊर्जा होगी। और विद्युत ऊर्जा का जो फॉर्मूला है वो होता है H is equals to, चलिए मैं W is equals to होता है, क्या होता है, आई स्क्वेयर आर टी। और यदि आप लोगों को ऊष्मा निकालनी है और ऊष्मा भी आप लोगों को हीट कैलोरी में निकालनी है तो H is equals to अपन ने फॉर्मूला पढ़ा है, जूल का नियम पढ़ा था आपने विद्युत ऊर्जा के टॉपिक के एंड के अंदर, ये होता है W बटा में, जैसे इसे कैलोरी में कन्वर्ट करना है तो 4.2 से इसे डिवाइड कर दिया जाता है। कितने से? 4.2 से। J की वैल्यू आप लोगों को यहाँ पे दे रखी है, तो ये कैलोरी के अंदर आ जाती है, तो ये वैल्यू हो जाएगी आपके पास I square R T upon way value हो जाएगी 4.2। चलिए आई की वैल्यू कितनी है सर? 2 है, 2 का स्क्वायर 4 कर देता हूं मैं। आर की वैल्यू 4.2 दे रखी है, टाइम आपको सेकंड में 600 सेकंड दे रखा है, बटा में 4.2 वैल्यू दे रखी है, ये इससे कैंसिल आउट हो जाएगा, 6 4 24 होता है तो 2400 क्या कैलोरी हो जाएगा। तो 2400 कैलोरी की ऊर्जा ऊष्मा है वो यहाँ पे उत्पन्न होने वाली है। इसके बाद में अपने इस चैप्टर के अंदर दो प्रश्न यहाँ पे बाकी रहते हैं और इसके एंड में जो लास्ट वाला क्वेश्चन संख्या 12 है वो अपन लोगों ने इससे पहले क्लियर कर लिया है। ठीक है, एक टॉपिक अपन ने पढ़ा था उसमें अपन ने इस टॉपिक को क्लियर कर लिया है। ठीक है, आ, वीडियो के अंदर जाकर के आप बहुत अच्छे तरीके से इस चीज़ को समझ सकते हैं। तो इसलिए उस प्रश्न को यदि अपन छोड़ देते हैं क्योंकि अपन पहले कर चुके हैं, तो अब अपना केवल एक ही क्वेश्चन बाकी रह जाता है इस चैप्टर का, और वो है क्वेश्चन नंबर 11। ठीक है, तो आज के इस वीडियो का अपना ये अंतिम प्रश्न है, तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक हमारे साथ जरूर बने रहिए। ये जो प्रश्न है वो आप लोगों की बोर्ड परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि ये एक numerical नहीं है, ये एक डेरिवेशन है और ये एक प्रूफ करने वाला प्रश्न है। आप बहुत अच्छे तरीके से इसको समझेंगे, पहली बार में आप लोगों का ये प्रश्न क्लियर हो जाएगा। एक बेलनाकार नलिका है जिसकी लंबाई L है आंतरिक और बाह्य त्रिज्याएं ए और बी दे रखी है। तो इस तरीके से कुछ समझ लीजिए कि ये मेरे पास कोई एक बेलनाकार नलिका है, इसका आंतरिक और बाह्य त्रिज्याएं आप लोगों को यहाँ पे दे रखी हैं और इसकी लेंथ अपने को यहाँ पे दे रखी है। इस तरीके से कुछ बना करके डायग्राम दे रखा है। बेलनाकार नलिकाएं हैं, ये इसका अंदर का एरिया है और ये इसका बाहर का एरिया है, ठीक है। अंदर की जो त्रिज्या है वो आप लोगों को क्रम के अनुसार दे रखी है ए तथा बी। तो ये अंदर वाली त्रिज्या को ए लिख लेता हूँ, इस त्रिज्या को बी लिख लेता हूँ और इसकी जो लंबाई है वो आप लोगों को एल दे रखी है। बहुत सिंपल है, ठीक है। यदि पदार्थ की प्रतिरोधकता, प्रतिरोधकता जो दे रखी है वो अपने को दे रखी है प्रतिरोधकता, ये है अपने पास रो, प्रतिरोधकता अपने को रो दे रखी है। तो नलिका के सिरों के मध्य प्रतिरोध का मान ज्ञात कीजिए। तो ये जो नलिका है इसके ये जो दोनों सिरे हैं इनके बीच में प्रतिरोध अपने को निकालना है। क्लियर है? तो प्रश्न आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। प्रतिरोध की वैल्यू आप जानते हैं कि sir R is equals to होता है रो एल अपॉन एरिया। तो यहाँ पे एरिया क्या होगा? तो ये जो आपके पास केवल इतना सा भाग है वो ही सॉलिड फॉर्म में है, बाकी इसके अंदर का भाग है वो खाली है। तो जब आप एरिया यहाँ पे लिखेंगे तो इसके अनुप्रस्थ काट क्षेत्रफल का एरिया कितना हो जाएगा? बाहर का क्षेत्रफल माइनस अंदर का क्षेत्रफल। तो R is equals to rho L upon बाहर का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई बी स्क्वायर माइनस अंदर का क्षेत्रफल हो जाएगा पाई ए स्क्वायर। दोबारा इसको सॉल्व कर लीजिए। R is equals to आपके पास वैल्यू आ जाएगी रो एल ऊपर हो गया, नीचे पाई कॉमन ले लीजिए, B square minus A square, और यही आप लोगों से प्रूफ करवा रहा है या फिर कैलकुलेट करवा रहा है कि आपको इस प्रतिरोध की वैल्यू कितनी आने वाली है। तो इस तरीके से ये अपना क्वेश्चन नंबर 11 भी कंप्लीट हो जाता है। प्रश्न संख्या 12 है वो इससे पहले के वीडियो के अंदर अपन आसानी से बहुत अच्छे तरीके से समझ चुके हैं। तो इसके साथ ही आज अपना जो चैप्टर नंबर 5 है विद्युत धारा का, वो हर तरीके से क्लियर हो जाता है। फिर भी आप लोगों को किसी भी प्रश्न के अंदर, किसी टॉपिक के अंदर कोई डाउट हो तो प्लीज़ आप हमारे जो व्हाट्सअप नंबर हैं उनके ऊपर संपर्क कर सकते हैं। हमारा उद्देश्य है आप लोगों के फिजिक्स की थ्योरी के अंदर छप्पन में से छप्पन नंबर प्राप्त करवाना। सेशन के एंड में जब अपनी प्रैक्टिकल एग्जाम्स का समय चलेगा उस समय हम हर एक प्रैक्टिकल को भी बहुत अच्छे से समझेंगे, वाइवा के अंदर पूछे जाने वाले प्रश्नों को भी अपन बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे, ताकि वाइवा के जो आपके प्रैक्टिकल एग्जाम के जो थर्टी मार्क्स हैं वो भी आप लोगों को पूरे मिल सकें। हमारा उद्देश्य इस साल का वर्ष 2021 की बोर्ड परीक्षा में हर एक छात्र को अच्छे से अच्छे बेहतर अंक प्राप्त करना है और दो चार हमारे ऐसे छात्र भी निकलें जो हंड्रेड बाई हंड्रेड भी रहें। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you.